बात बनती है क्या, ऐसे एक ट्रेन में बिठा दिया, टिकेट वापिस लेके हैपी जरनी, सेहत का ख्याल रखना, खेती नहीं करना, दुनिया का सबसे बड़ा धंदा है ये क्योंकि हर जीव को भोजन चाहिए, इंसानों की छोड़ो, सारे कीडे, मकोरे, सब को चाहिए भोज और पढ़े लिखे लोग नहीं करते हैं, इसलिए किसान मर जाते हैं, चार-पांस दिन पहले एक बिल पोस्ट किया था फेस्बुक पर किसी ने, दो हजार किलो अनार होगाया किसान ने, शहर गया बेचने के लिए, और वापिस लेके कितना रुपया पता है, तीन रुपया अनार अगर वो रोज खाता भी ना, तो दो-तिन में तक अच्छे से भर पेट खाता, कून बनता अच्छा उसका, देड़ स्वर रुपय से कम में सड़ा हो अनार नहीं मिलता जी, किलो, दो हजार किलो कितने का हुआ हो, गेट यूर मैथमेटिक्स राइट, तीन रुपय अ कुछ बेच देंगे, वो नौकरी करने में बिजी हैं, वो खेती नहीं करते, helping someone is having a business, we call ourselves settled, पैसे कोई और कमाता है न, नींद खाली मेरी खराब होती है, घर में लोग समझते है बेटे की नौकरी है, जपान में रहता है, एंगलेंड में रहता है, बैंगलोर में रहता है, वो कर लेते हैं, और खेती का नाम सुनते हैं, हमको लगता है, suicide है, pesticide है, गरीभी है, भुख में हजार तरह के, बिशेशन आते हैं, दिमाग में तो खाना छोड़ दो, न, खेती सच में टफ काम है, and for that matter, nothing is easy also in this world, in this life, stop eating then, नहीं होगा, खाना बंद कैसे कर सकते हैं, उग आने से मिलता है, प्याज के नाम पर तरह ही तरह मचा रहे हैं, अभी हार्वेस्ट नहीं है, प्याज का, मंगी क्यों नहीं होगी, एक प्याज उगा के तो देखो, पता चलेगा एक प्याज उगाने में खितना लगता है, हम इसा नहीं करते, तीन बार खाते हैं, मैं थोड़ा हार्ट बोलता हूं लेकिन सथ यही है पांच हजार टन खाल इस शहर से निकलता है एक दिन में किचन का वेस्ट बैंगलोर बहुत छोटा शहर है बाकी मेट्रोज के कंपर जान आधिल वो डेली से कंपर करें तो काफी छोटा है पांच हजार टन एक दिन का निकल करें से कच्रा कम नहीं होता काम होगा क्या बताएं करने से कच्रा नहीं कम होता यह मुझे बेवकूफी जलता हो सेग्रेयट करो उसी रिखी ट्रॉक में डालके मंदूर में जाकर फेक देते हैं टेलमों मंदूर लीताने विसा को दैला पूरे पूरे 14-15 लाख मेटरी टंसर रहा है कच्रा, एक स्वास नहीं ले सकते, वो सरकार का दोश नहीं है, सारे किचन का दोश है, कहन सर फैलाते हैं हम, हमको लगता है हम अच्छे आदमी है, पच्पन परतिशत वेस्ट से हम गोवर बना सकते हैं और उसे टमाटर घर में उगा सकत अच्छे क्वालिटी के आ रहे है, कि agriculture is not a rocket science, अगर आपको खाना है तो उगाना पड़ेगा, आपको नहीं तो बच्चे को जरूर करना पड़ेगा, क्योंकि 2012 से गेहूं का उत्पादन पूरी दुनिया में कम होना शुरू हो गया, और वो बोलते हैं no matter what it's not going to come up, अब अरे वो पढ़ा लिखा नहीं है, वो शहर जाके किसी अपने collector office में जाके बात ही नहीं कर सकता कि सरकार ने कितनी subsidy दी, बात कर सकता है क्या हो, वो शरीर से अस्वस्त है और शिक्षा से अस्वस्त है, वो भी असिक्षित आदमी है